सर, ये पहले तो आप ये जो गौशाला है इसका एड्रेस बताएं, ये कहाँ पर स्थित है?
ये गौशाला हमारे श्री हनुमान जी खेजड़ी मंदिर की जो रोड है, उस रोड से थोड़ा सा नीचे जो गवर्नमेंट हॉस्टल बना हुआ है, ये गवर्नमेंट कॉलेज का, इसके जस्ट पीछे है और इस पे मेन गेट लगा हुआ है।
पिछली बाउंड्री, पिछली बाउंड्री।
जो वार्ड के अंदर जो रोड, लिंक रोड जा रही है, उस रोड पे बड़ा गेट लगाया है अभी। शेख सरिया जी के सोनलाल जी शेख सरिया जी के सुपुत्र है, उन्होंने ये गेट लगाया है, गौशाला के अंदर दान किया है। और अभी ये जो आप जगह देख रहे हो, ये जगह अभी हमारे को प्रशासन ने एक तरह से गौ माता के रख रखाव हेतु दी गई है। तो इस जगह के अंदर हमने जो ये छोटा मोटा निर्माण किया है, इसकी वजह से जितना भी ये गोवंश खेजड़ी रोड पे विचरण करता था और रोड पे ही इनको हरा चारा डाला जाता था, उस समस्या को दूर करने के लिए ये जगह मांगी थी। जो गौ माता की कृपा से ये जगह प्राप्त हो गई। इस जगह प्राप्त होने के बाद में इस बाउंड्री वाल का निर्माण करवाया गया है और बाउंड्री वाल के निर्माण के बाद में ये ठाण आदि की व्यवस्था की गई है और गेट शेख सरिया जी की तरफ से गिफ्ट में दिया गया गौ माता को।
पानी की थोड़ी थोड़ी।
तो इस तरह से अभी इसमें बहुत ज्यादा आवश्यकता है धन की, क्योंकि यहाँ स्टाफ नाम की कोई भी एक भी स्टाफ कर्मचारी नहीं है, क्योंकि बजट का अत्यंत अभाव है।
ठीक है,
गौ माता के सिर्फ चारे पानी की व्यवस्था करने में हमारे को दिक्कत आती है।
पानी दिन तो कॉलेज वाली बाउंड्री के लाल पास भेज दिया कांच में।
और ये तो बाबा हनुमान जी की कृपा से यहाँ भगतजन जो जाते हैं दिल्ली बाबा के दर्शनार्थी, वो यहाँ पे हरा चारा डालते हैं, तब गौ माता की व्यवस्था खाने पीने की पूरी हो रही है।
हाँ, तो मैं आ जाऊँ सागे गौशाला फिर जाए गौशाला को बुलावा ना हो।
और सीजन में हम अपनी तुड़ी की व्यवस्था कर ही ली थी, लेकिन फिर भी अब इसके अंदर स्टाफ की अत्यावश्यकता है।
अब तो पत्रकार आयोड़ा है।
ठीक
अगर कोई भी दानदाता मेरी आवाज को सुन रहा है तो उनसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि वो एक बार यहाँ आए और हमारी गौशाला का भ्रमण करे और इसके अंदर जो अव्यवस्थाएं हैं वो देखे। और जो भामाशाह, सूरतगढ़ के में भामाशाहों की कमी नहीं है, हमारा शहर प्रसिद्ध है कॉटन सिटी के नाम से, और यहाँ भरमार है हमारे भामाशाहों की। और अन्य गौशालाओं के अंदर वो खूब बढ़ चढ़ करके अपना हिस्सा पानी देते हैं, लेकिन हमारी गौशाला के अंदर बहुत कम मात्रा में शहर का पैसा एक तरह से आ रहा है, वो लिमिट मात्रा में थोड़ा थोड़ा करके आता है। तो उसके अभाव में यहाँ व्यवस्था साफ सफाई की नहीं हो रही है, स्टाफ की व्यवस्था नहीं हो रही है बिल्कुल सही, क्योंकि अब इतना 400 पशुधन है, इनके गोबर आदि को सुव्यवस्थित ढंग से सफाई करने के लिए कम से कम 2 आदमी तो अत्यंत आवश्यक है।
ठीक।
एक आदमी इनको तूड़ी वहां से ला करके सभी ठाणों के अंदर डालने वाला अत्यंत आवश्यक है। हमने सिर्फ एक बुजुर्ग हमारे हैं महावीर जी गोस्वामी, उनको चौकीदार के रूप में लगा रखा है ताकि रात को कोई पशु अवसर में गिर पिट ना जाए, इधर से कोई ठाण में नहीं गिर जाए, कोई और कहीं कोई चोट वोट ना जाए, कोई कुत्ता बिल्ली ना जाए, तो उसके लिए उनको रख रखा है। बाकी हमारे पास कोई स्टाफ नहीं है, धन की अत्यंत आवश्यकता है। और कोई भी भामाशाह अगर यहाँ जुड़ना चाहे, वो अगर इनका संचालन में भी जुड़ना चाहे, तो उनसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि वो आए और इस गौशाला को संभाले और इसमें सहयोग करें। हमारे नारायण सिंह जी राठौड़ ने ये नींव रखी थी इस गौशाला की, जो आज से करीबन 15 या 17 साल पहले छोटी सी जगह पे रखी थी, लेकिन आज ये गौशाला एक विस्तृत रूप ले चुकी है और इसके अंदर पशुधन भी अन्य गौशालाओं के बराबर ही है।
ठीक है, ठीक।
तो इसलिए यहाँ बजट की अति आवश्यकता है, धन की अति आवश्यकता है। भामाशाहों से मेरा पुनः बार बार निवेदन है कि वो आए और यहाँ पे व्यवस्था करने में सहयोग करें। अपने किसी भी रूप में सहयोग करना चाहें उनका सुस्वागत है। और अन्य समस्याएं जैसे बाउंड्री वाल को ऊंचा भी करना पड़ेगा।
बाउंड्री वॉल
अभी जो छोटी छोटी बाउंड्री वाल करी है हमने, और अभी जो आगे आने सर्दी में आने वाले सीजन के अंदर ये जो खुली जगह है इसमें अलग से शेड बनाने पड़ेंगे।
शेड बनाना पड़ेगा, शेड बनाना पड़ेगा
एक मोटी समस्या इसमें सबसे ये आज की डेट में ये है कि हमारे ये 400 पशुओं में गाय भी है, बच्छी भी है, बछड़े भी है और गोदे भी है, वो सामूहिक रूप से साथ में है। तो उससे जो ये जो नंदी है, बड़े नंदी है, वो उत्पात बचाते हैं और छोटे पशुओं को परेशान करते हैं और गौ माता को भी ज्यादा परेशान करते हैं। इसलिए हमारा प्रशासन से और नंदी गौशाला जो नगरपालिका की तरफ से संचालित हो रही है,
अलग से बाउंड्री।
ठीक है,
उनसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि वो अपने स्टाफ को और अपने संसाधनों को भेज करके यहाँ हमारे पास लगभग 15 या 20 नंदी है बड़े, उनको वो अपनी नंदी गौशाला के अंदर शिफ्ट कर लें तो हमारे को अत्यंत उनका सहयोग प्राप्त हो जाएगा।
ठीक, शिफ्ट कर लें। ठीक।
और हमारे पास फिर जो पशु, छोटे पशु है या गौ माता है या छोटे बछड़े है, उनको हम आराम से संभाल लेंगे। अभी ये बड़े जो गोदे हैं वो बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं, आपस में लड़ते भी हैं वो।
ठीक ठीक है। ये अभी इनको हरा चारा डालने के लिए क्या व्यवस्था है यहाँ पे?
श्रीमान जी, हरा चारा जो डाल रहे हैं हमने जो खेजड़ी रोड पे टाल लगी हुई थी हरा चारे की, उसको हमने यहाँ रामलीला की जमीन के अंदर ही उसको जगह दे दी गई है थोड़ी सी प्रशासन की तरफ से, तो उसको किराए पे जगह दी गई है और उस किराए पे जगह पे उन्होंने अपनी टाल लगा ली है और वो बिल्कुल एकदम बाउंड्री के पास में लगाई है।
जी ठीक है, ठीक। तो कोई भी अगर चाहे तो वो यहाँ पे आके वहाँ पे।
यस, वैसे तो भगतजन हमारे खेजड़ी मंदिर बाबा जी के दर्शनार्थी आते हैं, वो सारा यहाँ हरा चारा डाल के जाते हैं, लेकिन अन्य भगतजनों से जिनको पता नहीं है उनसे निवेदन है कि वो थोड़ा सा ही नीचे उतरे और टाल से हरा लेकर के सीधा दीवार के ऊपर से ही थानों के अंदर हरा चारा डाल सकते हैं।
ठीक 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 है।
10 फुट दूर है।
और यहाँ पे गेट वगैरह के लिए, दीवार वगैरह के लिए कोई और आपकी रिक्वायरमेंट है?
बिल्कुल रिक्वायरमेंट बहुत अत्यधिक है। एक तो सर्दी का मौसम आ रहा है कि हमें शेड का निर्माण, एक नगर पालिका प्रशासन से फौरी तौर पे ये मैं निवेदन करना चाहूंगा कि ये जो नई जगह पे हमने बाउंड्री वाल का निर्माण और ठाण आदि का निर्माण किया है, ये इसका समतलनीकरण करवाना जरूरी है। तो अगर नगरपालिका प्रशासन जेसीबी की व्यवस्था करवा दे 2-4 घंटे के लिए, तो ये इसके अंदर थोड़ी जेसीबी चलने से या वो करावा लगने से ये जमीन का समतलीकरण हो जाएगा, तो पशुधन बैठने में दिक्कत नहीं आएगी। अभी इसमें सफाई की अत्यंत आवश्यकता है। जगह जगह खोरे पड़े हैं, कहीं पे कुछ पड़ा है और ऊंची नीची जगह है, तो इसमें ये पशुधन को बैठने में दिक्कत आ रही है। तो कृपया करके वो अपनी जेसीबी को 1-2 दिन में उपलब्ध करवाएं, तो उससे हमारी।
ठीक
बेड़ू मिट्टी की भी डिमांड है।
ठीक।
और अगर बालू मिट्टी अगर कहीं से भी डलवा सकता है प्रशासन, तो उसकी अति आवश्यकता है।
बेड़ू मिट्टी कोई डलवाना चाहे
बालू मिट्टी इसके अंदर पूरे में डल जाए तो पशुधन के बैठने में दिक्कत नहीं है।
कोई अगर आपसे संपर्क करना चाहे तो कोई नंबर वगैरह आपका?
कोई भामाशाह।
यस, हमारे नंबर मैं बता देता हूँ। मेरा नाम दीपचंद शर्मा है, 9982172297, ये तो मेरा नंबर है। और एक मिनट और नंबर बता देता हूँ मैं आपको, नारायण सिंह जी के नंबर बता देता हूँ। नारायण सिंह जी राठौड़, पार्षद पति, वार्ड नंबर 6, इनके नंबर है 9587359767, 9587359767।
ठीक
ये अगर इनसे संपर्क करके या मेरे से संपर्क करके कोई भी भगतजन किसी प्रकार की भी सहयोग करना चाहे तो उनका स्वागत है।
ठीक ठीक।